नमो बुद्धाय जेभिम जेभर्द कहिना धोड़ा मुश्किल है कि इसका निर्मान बियर की बोतलों से किया गया है क्यूंकि दूर से यह पुरा काच का लगता है वैसे आप जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर विहार जैसे पवितर स्थल को बियर की बोतलों से क्यों बनाए गया है तो आज से करिब 30 साग पहले व्यार की बहुत दभिक्षू समुद्र में बढ़ते कचरे से काफी परिशान थे इसी समस्या से निपटने के लिए उन्होंने लोगों से समुद्र में जमा हो रेली बोतलों को रिसाइकल करने के लिए कहा जिसके बाद लोगोंने व्यार की निर्मान के लिए बेयर की बोतलों को इखटा करना शुरू कर दिया यह अनुका व्यार अपनी सरचना की वज़े से काफी मशूर हो गया है यही वज़े है कि दुनिया भर से लोग इसे देखने आते हैं लोगों के लिए यह परेटन स्थल से कम नहीं है और हाँ खाली बेयर की बोतलों से बोत दविक्षों ने ना सिर्फ व्याहर बनाए बलकि उन्होंने इसे शमशान, पानी की टंकी और शावचले भी बनाए है बेयर की बोतलों से ऐसे निर्मान का काम आगे भी जारी रहेगा ऐसे वहा की बोत दविक्षों ने कहा जिससे पर्यावरन का मदद हो सकती है कितनी भी बूरी चीज़ हो वो बोत दधम के आचरण से निर्मल और साफ होती है वो इंसान हो या इंसानों ने बनाई हुई चीज़ हो मित्रो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए ज़्याद से ज़्याद से शीर कीजिए अगर आपने आपी तक इस चैनल को सब्सकाइब ने क्या है तो जरू सब्सक्राइब करें और साथ में देएगें बेल आइकोन को दाबानों भूलें इसे के साथ नहे वाले चैनल को भी जरू सब्सक्राइब करें जाइन बटन के जरे चैनल के सदेश्टी जरू बने चलो मिलते अगले विडियो में नमो बुद्धाय, जे भिम, जे भार्द